Hello everyone, welcome to yummy recipes kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Bakra Eid special तले हुए गोश्त की रेसिपी। बहुत ही कम मसालों में, बहुत ही कम टाइम में, बहुत ही टेस्टी ये तला हुआ गोश्त बनकर तैयार होता है। तो इस बकरा ईद इस तले हुए गोश्त की रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फिर इसे बनाना शुरू करते हैं। तला हुआ गोश्त बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे गोश्त। तो मैंने यहाँ पर 800 ग्राम Mutton लिया है। मैंने गोश्त जो है वो बोन के साथ लिया है, आप चाहें तो बोनलेस गोश्त भी ले सकते हैं। गोश्त को अच्छी तरह से धोने के बाद एक प्रेशर कुकर में ऐड कर देंगे। गोश्त ऐड करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे प्याज। तो एक मीडियम साइज़ के प्याज को रफली कट करके डालेंगे। आधा टीस्पून हल्दी पाउडर डालेंगे, एक टीस्पून या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और साथ ही एक टीस्पून लहसुन का पेस्ट और एक टीस्पून ही अदरक का पेस्ट डालेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो हम इसमें एक कप पानी डालेंगे क्योंकि गोश्त को हमें 80% तक गलाना है। इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब हम लगाएंगे लिड और लिड लगाकर इसे मीडियम फ्लेम पर 15 से 20 मिनट तक पकाएंगे। तो जब तक गोश्त पक रहा है तो हम इसके लिए हरा मसाला बनाकर तैयार करेंगे। तो इसके लिए हम लेंगे 7 से 8 हरी मिर्च, आधा मुट्ठी पुदीना और एक मुट्ठी हरा धनिया लेंगे। पुदीने की क्वांटिटी कम रखेंगे। इसमें एक कप दही डालेंगे और अब हम इसको ग्राइंड करेंगे और इसका एकदम फाइन पेस्ट बना लेंगे। तो ये देखिए हमारा हरा मसाला बनकर तैयार हो चुका है। अभी हम इसे साइड में रखेंगे। अब यहाँ पर 20 मिनट हो गए हैं तो प्रेशर कुकर को खोल कर देख लेते हैं। तो ये देखिए अभी इसमें थोड़ा पानी जो है वो बाकी है। हमें यहाँ पर गोश्त को 80% तक कुक करना है। 20% जब हम इसे फ्राई करेंगे मसालों के साथ तो ये गल जाएगा। अब इसमें जितना भी पानी है इसे हम हाई फ्लेम पर ड्राई कर लेंगे। गोश्त का पानी ड्राई करने के बाद अब हम लेंगे पैन। इसमें डालेंगे 4 टेबल स्पून ऑयल क्योंकि हम पहले गोश्त को फ्राई करेंगे। अब हम लेंगे लहसुन। तो मैंने यहाँ पर 4 से 5 लहसुन की कलियों को कूट कर डाला है। लहसुन को जब इस तरह से कूट कर डालते हैं तो इसमें लहसुन का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब लहसुन को हल्का सा फ्राई कर लेंगे। लहसुन को फ्राई करने के बाद अब हम इसमें ये गोश्त ऐड कर देंगे। अब हम गोश्त को फ्राई करेंगे, एकदम गोल्डन कलर आने तक गोश्त को फ्राई करेंगे। अब देखिए गोश्त अच्छी तरह से फ्राई हो गया है, कितना अच्छा गोल्डन कलर इस पर आ गया है। तो अब हम इसमें ये मसाला डालेंगे जो कि हमने पीस कर रखा था, हरा मसाला इसमें डाल देंगे। और अब हम इस मसाले को 2 से 3 मिनट तक हाई फ्लेम पर बहुत अच्छी तरह से भून लेंगे ताकि मसालों का जो कच्चापन है वो एकदम ख़त्म हो जाए।
अब देखिए मसालों को हमने दो से तीन मिनट तक हाई फ्लेम पर बहुत अच्छी तरह से भून लिया है। तो अब हम इसमें तीन से चार हरी मिर्च ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर हरी मिर्च और लाल मिर्च दोनों तरह की मिर्च को इसमें डाला है। आधे नींबू का जूस ऐड कर देंगे। अब इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे और अब गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इसे भी अच्छी तरह से मिलाएंगे। तो ये देखिए बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही टेस्टी हमारा हरी मिर्च का तला हुआ गोश्त बनकर तैयार है। बहुत ही कम टाइम में, बहुत ही कम मसालों के साथ बहुत ही टेस्टी ये तला हुआ गोश्त बनकर तैयार होता है। तो इस बकरा ईद आप इस तले हुए गोश्त की रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।